चलिए हम पढ़ने वाले हैं अभी मेमोरी के बारे में। और मेमोरी क्या होती है, मेमोरी आप समझ सकते हैं, इंसान के अंतर्गत अगर बात करें तो इसको बोला जाता है ह्यूमन ब्रेन, यानी कि उसी के अंतर्गत जो है स्टोरेज यहाँ पे होती है। तो आपको पता नहीं होगा, इंसान के अंतर्गत भी जिस प्रकार कंप्यूटर में मेमोरी का यूज़ होता है उसी प्रकार इंसान के अंतर्गत भी मेमोरी यहाँ पे देखने को मिलती है। एक तो होती है वर्किंग मेमोरी यहाँ पे, ठीक है, जो टेम्परेरी मेमोरी कहलाती है, और एक होती है लॉन्ग टर्म मेमोरी, यानी कि इसको हम जो है भविष्य के लिए यूज़ कर, भविष्य के लिए जो स्टोर करके रखते हैं वो होती है लॉन्ग टर्म मेमोरी। और ये सारी चीज़ कहाँ से इंटरेक्शन होता है, एनवायरनमेंट से होता है। तो एनवायरनमेंट हम देख सकते हैं, इसी के तुलनात्मक रूप से अगर देखें तो कंप्यूटर में हम देख सकते हैं। कंप्यूटर में मेमोरी क्या होती है, एक स्टोरेज होती है, स्मृति हम बोल सकते हैं, या फिर जो मेमोरी है जिसमें हम स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी स्टोर करने के लिए दो प्रकार की चीज़ें होती है, एक तो टेम्परेरी स्टोरेज होती है और दूसरी होती है परमानेंट स्टोरेज। परमानेंट स्टोरेज मतलब जिसको भविष्य के लिए यूज़ होना है। और ये सारी चीज़ इंटरेक्ट कहाँ से होती है, ये होती है इनपुट डिवाइस से। तो इनपुट डिवाइस या जिसको हम एनवायरनमेंट बोलते हैं, जैसे कुछ विभिन्न प्रकार की इनपुट डिवाइस हो सकती है, कीबोर्ड हो सकता है, माउस हो सकता है, रिमूवेबल मीडिया हो सकती है, स्कैनर, कैमरा, माइक, वीडियो, ये सारी चीज़ हो सकती है, कुछ रिमोट सोर्स हो सकते हैं, कुछ अदर सोर्स हो सकते हैं। तो ये एनवायरनमेंट कहलाता है। इसके माध्यम से ही सारी चीज़ यहाँ देखने को मिलती है। तो इसके माध्यम से क्या होगा, यहाँ देखिए प्राइमरी जो टेम्परेरी मेमोरी होती है वो हम देखें, सीपीयू के अंतर्गत एक रजिस्टर होता है, वो हमने पहले देख चुके हैं, ठीक है, और कैश भी हमने देखे, तो उसके बाद RAM भी हमने देखे, पर हम इनको जो है विस्तार से यहाँ पर जानेंगे। तो ये सारी जो मेमोरी है वो टेम्परेरी मेमोरी कहलाती है। अब टेम्परेरी मेमोरी का मतलब क्या होता है, जो जिस मेमोरी का उपयोग जो है कंप्यूटर में कार्य करने के लिए किया जाता है, यानी कि कार्य करने में सक्षम बनाने के लिए कार्य करते समय जो भी डाटा स्टोर किया जाना है वो कहलाती है यहाँ पे टेम्परेरी मेमोरी। यानी कि कार्य करते समय जो भी डाटा स्टोर किया जाना है उसको हम कहाँ करते हैं, टेम्परेरी मेमोरी में, ठीक है। और यहाँ पे इनमें जो डाटा है कब तक सुरक्षित रहता है, जब तक कि कंप्यूटर ऑन है, कंप्यूटर के ऑफ होते ही इनका जो डाटा है डिलीट हो जाता है। इनको बोला जाता है टेम्परेरी स्टोरेज एरिया। और जब जो कंप्यूटर है उसमें से डाटा को क्या करना है, परमानेंटली सेव करना है, तो यहाँ पे जाती है परमानेंट स्टोरेज एरिया में। जैसे अगर बात करें, देखिए ROM बायोस भी एक प्रकार से परमानेंट, ये हालांकि इसमें चेंजेस नहीं होते, रीड ओनली मेमोरी या प्रोग्राम स्टोर रहते हैं कंप्यूटर के बायोस, ठीक है। इसके अलावा रिमूवेबल ड्राइव्स होती है जो पेन ड्राइव वगैरह हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा नेटवर्क इंटरनेट स्टोरेज भी हो सकती है और हार्ड डिस्क भी हो सकती है। तो ये सभी क्या है, परमानेंट स्टोरेज। तो मेमोरी क्या होती है, मेमोरी का मतलब होता है याददाश्त, यानी कि कंप्यूटर में जो भी काम किया जाना उसको स्टोर करना, उसको हम बोलेंगे मेमोरी। लाइक इंसान का जो दिमाग है वो भी एक प्रकार से मेमोरी के रूप में हम देख सकते हैं कंप्यूटर में। हालांकि कंप्यूटर की तुलनात्मक रूप से देखें कंप्यूटर में ब्रेन मतलब होता है सीपीयू, पर यहाँ पे कम इंसान में ब्रेन और प्लस मेमोरी दोनों सब चीज़ें वहाँ पे साथ में रहती है। यहाँ पे पार्ट्स को अलग अलग कर दिया गया है।
तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे मेमोरी के बारे में। तो मेमोरी हमने देख ली है, यानी कि डिवाइस, यह डिवाइस जो है इनपुट डिवाइस के द्वारा प्राप्त निर्देशों को कंप्यूटर में संग्रहण यानी कि स्टोर करके रखता है और कंप्यूटर की याददाश्त भी इसको कहा जाता है, जैसे कि हमने पहले देख चुके हैं। मानव में कुछ बातों को याद करने के लिए जो है मस्तिष्क यानी कि ब्रेन का यूज़ किया जाता है, उसी प्रकार कंप्यूटर में डाटा को याद करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है, मेमोरी का यूज़ किया जाता है। और यह मेमोरी जो होती है सीपीयू का अभिन्न अंग होती है। इसे कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी यानी कि मेन मेमोरी जिसे हम बोलेंगे RAM बोला जाता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी कि आंतरिक मेमोरी या फिर प्राथमिक मेमोरी या Primary Memory इसको बोला जाता है। किसी भी निर्देश या इन्फॉर्मेशन यानी कि जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इंस्ट्रक्शंस होते हैं और जो परिणाम होते हैं उनको स्टोर करके रखना क्या कहलाता है, उनको स्टोर करके रखना यहाँ पे मेमोरी कहलाता है। इसके बाद एक होता है इसमें देखिए मेमोरी कैसे काम करती है, किसके माध्यम से वो स्टोर करती है, कैसे किस प्रकार स्टोर करती है, तो उसके लिए यहाँ पे यूज़ होता है बिट और बाइट। तो बिट और बाइट की अगर बात करें तो मेमोरी में स्टोर किया गया जो डाटा है वो जीरो और वन, जिसे हम बोलते हैं बाइनरी नंबर्स। बाइनरी नंबर मतलब डिजिटल भाषा इसको बोला जाता है, जीरो और वन इसमें परिवर्तित हो जाता है। जीरो तथा वन के संयुक्त रूप को क्या बोला जाता है, बाइनरी डिजिट इनको बोला जाता है। और संक्षेप में अलग अलग बोले तो इनको बिट भी कहा जाता है। बिट मतलब सिंगल जीरो या सिंगल वन को यहाँ पे बिट कहा जाता है। और बिट कंप्यूटर की मेमोरी में घेरे गए जो स्थान है उसको मापने की सबसे छोटी इकाई है। इससे बड़ी जो है बाइट बनते जाती है। बाइट के बाद हम देखें तो यहाँ देखिए आप जो है बहुत सारा जो प्रकार देखने को मिलेगा। और अच्छा, ये जो मेमोरी मापने की जो चीज़ें हैं वो उनको मेजरमेंट बोला जाता है, मेमोरी मेजरमेंट यूनिट इनको बोला जाता है। तो सबसे पहली जो होती है वो कहलाती है बिट। और बिट जो होती है एक, यानी कि या तो जीरो हो सकता है या वन हो सकता है, किसी भी एक को हम क्या बोलेंगे, बिट बोलेंगे। तो एक बिट जो होती है यहाँ देख सकते हैं, परंतु जीरो वन जीरो वन इस प्रकार से मिलाकर टोटल आठ बन जाती है। टोटल आठ बन जाती है, उनको बोलते हैं वन बाइट। बाइट ठीक है, मतलब बिट से क्या बनती है, बाइट बनती है। और टोटल मिलाकर आठ बिट अगर जोड़ दे तो बाइट बनेगी। मतलब यहाँ हम देख सकते हैं आठ बिट का कलेक्शन बाइट कहलाता है, परंतु चार बिट का कलेक्शन यहाँ पे निबल कहलाता है। तो निबल भी आपको याद रखना है, परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है। अब बाइट की अगर बात करें तो बाइट दस सौ चौबीस अगर कलेक्ट कर दी जाए एक जगह तो वो कहलाती है वन के बी। वन के बी मतलब होता है वन किलो बाइट। यहाँ पे मतलब मेमोरी की जो यूनिट है वो बढ़ते जाती है यहाँ पे। फिर दस सौ चौबीस किलो बाइट से अगर वो बात करें तो यहाँ से वन मेगा बाइट यानी कि वन एम बी यहाँ पे देखने को मिलता है। दस सौ चौबीस एम बी मतलब होता है वन जी बी। अब वन जी बी आप समझते होंगे, जी बी यानी कि मेमोरी कार्ड आप देख सकते हैं, मोबाइल में स्टोरेज आप देख सकते हैं, जी बी के फॉर्म में ही देखने को मिलती है, जिसको बोला जाता है गीगाबाइट। उसके बाद दस सौ चौबीस जी बी का मतलब होता है one T B, one T B मतलब टेराबाइट यहाँ पर होता है। फिर दस सौ चौबीस टी बी यानी कि दस सौ चौबीस टेराबाइट मतलब होता है एक पी बी यानी कि वन पेटाबाइट होता है। दस सौ चौबीस पी बी मतलब वन ई बी होता है यानी कि एक्साबाइट होता है। दस सौ चौबीस ई बी मतलब वन जेड बी होता है, जेटाबाइट जिसे बोलते हैं। दस सौ चौबीस जेड बी मतलब दस जो है एक ये वाई बी होता है, मतलब वन वाई बी होता है, वन योटाबाइट जिसे बोलते हैं, और दस सौ चौबीस वाई बी मतलब होता है वन ब्रोंटोबाइट, और फाइनली दस सौ चौबीस ब्रोंटोबाइट मतलब होता है वन जियोबाइट। और सबसे बड़ी जो यूनिट है वो कहलाती है अभी जियोबाइट यानी कि जीबी, ठीक है। सबसे छोटी यूनिट बिट है और सबसे बड़ी यूनिट जीबी यानी कि जियोबाइट है। जीबी मतलब गीगाबाइट नहीं समझना, जियोबाइट मतलब होता है जीबी, ठीक है। और इसका मतलब भी गीगाबाइट होता है, यहाँ से जीबी का मतलब, परंतु अगर बड़ी पूछा जाए तो आपको जियोबाइट ही यहाँ पे लगाना है। तो हाईएस्ट मेमोरी यूनिट जो है जियोबाइट यहाँ देखने को मिलती है।
यदि आप MPPSC और vyapam संबंधी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपको लेकर आया बहुत ही आकर्षक Free Plan. Free Plan के अंतर्गत आपको मिलती है वीकली पाँच सौ ज़्यादा फ्री लाइव क्लासेस और डाउट क्लियरिंग सेशन भी यहाँ पे मिलेंगे। और फ्री लाइव क्विज यहाँ पे चलेगी, बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे कवर कराए जाएंगे। वीकली मॉक मॉक टेस्ट यहाँ पे चलते हैं वो जो कि फ्री है। और करंट अफेयर्स का डेली अभ्यास कराया जाता है, बीस क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं, बीस मिनट में आपको आंसर देना होता है। रोजाना सात बजे इसका अभ्यास होता है। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और यहाँ पे MPPSC और vyapam संबंधित गोल चूज करके यहाँ पे आपको प्रोमो कोड डालना है SARKAR10। SARKAR10 प्रोमो कोड डालने के बाद ही आप इस प्लान को अनलॉक कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको मिलेगा एक्सक्लूसिव ऑन Unacademy. आप यहाँ पे MP के बेस्ट फैकल्टी से जी के यहाँ पे पढ़ सकते हैं और ये चालू हो चुका है ग्यारह फरवरी से। MPPSC प्रीलिम्स दो हज़ार बीस की चैंपियनशिप यहाँ चल रही है और चैंपियनशिप के अंतर्गत जो स्टूडेंट यहाँ पे टॉप रैंकर रहेंगे, टॉप थ्री रैंकर रहेंगे, उनको वन मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा Unacademy की तरफ से। और अचीवर बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं यदि आपको MPPSC का संपूर्ण मार्गदर्शन चाहिए तो। यहाँ पे ग्यारह फरवरी से ये क्लासेस शुरू हो चुकी है और डेली यहाँ पे अलग अलग समय पर यहाँ पे क्लासेस चल रही है। इसके साथ यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इसका बेनिफिट मैं आपको बता दूँ, साठ दिनों का यहाँ पे लाइव क्लास कोर्स यहाँ पे है और लाइव एमसीक्यू की रिवीजन बैच यहाँ पे चल रहा है, रिकॉर्डेड बैच यहाँ पे, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे चलेंगे, PDF आपको मिलेंगे जो लेक्चर आपको शो किए जाएंगे या आप जो लेक्चर पढ़ेंगे, बेस्ट फैकल्टी के द्वारा यहाँ पे आपको मार्गदर्शन होगा और बीस से ज़्यादा मॉक टेस्ट यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे, बीस हज़ार ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे। प्लस सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको Unacademy के लर्निंग ऐप में जाना होगा और यहाँ पे MPPSC और अपना संबंधित गोल चूज करके प्लस सब्सक्रिप्शन में गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन ऑप्शन में आपको जा करके यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखेगा और अपने प्लान के अनुसार आप अपनी सुविधा के अनुसार इन प्लान को चूज कर सकते हैं। और यहाँ पे SARKAR10, SARKAR10 प्रोमो कोड डालिए, इससे आपको दस परसेंट तक का डिस्काउंट यहाँ पे मिल सकता है। तो देर किस बात की, डाउनलोड कीजिए Unacademy का लर्निंग ऐप और लेट्स क्रैक इट.
इसके बाद हम देखें यहाँ पे, तो आप देखिए यहाँ पे हमको मेमोरी देखने को मिलती है। मेमोरी देखें, मेमोरी हमने देखें कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की, एक तो होती है Primary Memory, एक होती है Secondary Memory. तो कुछ बेसिक चीज़ यहाँ जान लेते हैं हम और विस्तार से हम जो है इसमें नेक्स्ट क्लास में देखेंगे इसका, ठीक है। मतलब जो चीज़ें हैं नेक्स्ट अगर देखें यहाँ तो Primary Memory, Secondary Memory. तो Primary Memory के अंतर्गत देखें तो Primary Memory ऐसी मेमोरी होती है जो कंप्यूटर के कार्य करने में, कंप्यूटर को कार्य करने में सक्षम बनाती है। यहाँ पे जो कंप्यूटर में काम कर रहा है, वर्किंग चल रही है, उसको स्टोर करने का, उसको एग्जीक्यूट करने का काम जिसमें स्टोर रहता है वो कहलाती है Primary Memory. जैसे कि सबसे पहली होती है कैश मेमोरी, उसके बाद होती है RAM, फिर यहाँ पे ROM। तो ROM तो स्थायी मेमोरी है परंतु Primary Memory की श्रेणी में आती है। जो बायोस होता है वो यहाँ पे स्टोर होता है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कैश मेमोरी। कैश मेमोरी हम बाद में देखेंगे भी विस्तार से, परंतु कैश मेमोरी एक प्रकार की फास्ट मेमोरी है, ठीक है, कैचे मेमोरी भी इसको बोला जाता है, और जो कि RAM और सीपीयू के बीच में, जैसे देखिए ये RAM हो गई और ये सीपीयू, तो ये RAM और सीपीयू के बीच में कौन सी मेमोरी काम कर रही है, कैश मेमोरी, ठीक है। और यहाँ कैश मेमोरी काफ़ी फास्ट होती है क्योंकि यह वर्ड के फॉर्म में डेटा को ट्रांसफ़र करती है और ये ब्लॉक के फॉर्म में डेटा को ट्रांसफ़र करती है। तो कैश मेमोरी भी एक प्रकार की Primary Memory है, ठीक है। उसके बाद RAM होती है, तो RAM रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है, जो भी यूज़र के द्वारा इनपुट दिया जाता है वो कहाँ पे स्टोर होता है, वो RAM में स्टोर रहता है, ठीक है। और RAM जो है एक एक करके कहाँ पहुँचाती है, कैश मेमोरी, और उसके बाद उसकी प्रोसेसिंग होती है। तो इसको मेमोरी यूनिट यानी कि सीपीयू का एक अभिन्न अंग माना जाता है। अगर RAM नहीं है तो कंप्यूटर आपका स्टार्ट नहीं होगा। और RAM के अलग अलग प्रकार हो सकते हैं, जैसे कि एस RAM, स्टैटिक RAM, यानी कि इसमें डाटा जो है कुछ समय के लिए स्टोर रहता है। अच्छा, RAM की अगर बात करें तो कंप्यूटर ऑन होते तक, यानी कि कंप्यूटर ऑन है तभी यहाँ डाटा स्टोर है, और कंप्यूटर अगर ऑफ है तो यहाँ डाटा डिलीट हो जाएगा। तो इसके अंतर्गत एक होती है एस RAM यानी कि स्टैटिक RAM, इसमें कुछ समय तक, ज़्यादा समय तक डाटा स्टोर रहता है, परंतु डी RAM जो होती है इसमें प्रत्येक बार जब रिफ्रेश रिफ्रेश करने की ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो प्रत्येक बार जब रिफ्रेश किया जाता है तो इसका डाटा जो है डिलीट होते जाता है। तो डी RAM जो है डायनेमिक RAM जिसको बोलते हैं, बार बार यहाँ पर रिफ्रेश होने पर डाटा डिलीट हो जाता है। स्टैटिक RAM यहाँ पर कुछ समय के लिए रहता है, ठीक है। जैसे कि RAM है तो यहाँ तो अस्थायी रहता ही है, परंतु एस RAM में डी RAM की अपेक्षा काफ़ी अधिक समय तक डाटा स्टोर रहता है। फिर RAM के ही कुछ प्रकार है, D D R RAM, D D R मतलब डबल डेटा रेट, जो वन वाली जो RAM आई थी सबसे पहली श्रेणी में, फिर उसको अपग्रेड किया गया डी डी आर टू यानी डबल डेटा रेट टू RAM देखने को मिलती है, डबल डेटा रेट थ्री RAM देखने को मिलती है। वर्तमान में आपको लेटेस्ट देखने को मिलती है डी डी आर फोर RAM, यानी कि जो डबल डेटा रेट फोर है लेटेस्ट RAM देखने को मिलती है। अभी वर्तमान में लैपटॉप कंप्यूटर में आपको इसी श्रेणी की RAM देखने को मिलती है। अब उनकी कैपेसिटी चार जी बी हो सकती है, आठ जी बी हो सकती है या सोलह जी बी हो सकती है, इस श्रेणी में देखने को मिलती है। उसके बाद Primary Memory के अंतर्गत ही ROM देखने को मिलती है। ROM मतलब रीड ओनली मेमोरी इसको बोला जाता है, इसमें से डाटा को डिलीट नहीं किया जा सकता एक बार स्टोर करने के पश्चात, ओनली रीड ओनली मेमोरी इसको बोला जाता है। तो ये देखिए बायोस बेसिक जो इनपुट आउटपुट सिस्टम है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत जो बायोस होता है वो यहाँ पे स्टोर होता है। और इसके अंतर्गत तीन चीज़ें देखने को मिलती है। एक तो पी ROM देखने को मिलती है, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, मतलब एक बार प्रोग्राम किया जाता है उसको डिलीट नहीं किया जाता, programmable read only memory. Erasable programmable read only में कुछ पराबैंगनी तरंगों के माध्यम से डाटा को यहाँ से हटाकर जो है स्टोर किया जा सकता है फिर से, और ये कहलाती इलेक्ट मतलब जो erasable programmable read only memory, जो कि रीड ओनली का प्रकार होता है। तीसरी जो होती है electrically erasable programmable read only memory, जिसे हम डबल ई पी ROM बोला बोला जाता है, ठीक है। तो ये जो होती है कुछ विशेष इलेक्ट्रिक तरंगों के माध्यम से जो है डाटा को डिलीट किया जाता है और यहाँ पे फिर से उसको राइट कर लिया जाता है। तो ये होती है प्रकार, तीन प्रकार हो गए ROM के, रीड ओनली मेमोरी के, मतलब P ROM, E P ROM, double E P ROM देखने को मिलता है। और ये हमने जो स्टोरेज है उसके देखें, देखिए RAM होती है, RAM Primary Memory, और सी पी यू में डाटा पहुँचाने से पहले कैश मेमोरी इसके अंतर्गत काम करती है।
और यहाँ पे देखिए सीपीयू जो होता है कैसे जो डाटा को उठाता है, मतलब हार्ड ड्राइव होती है, सेकेंडरी स्टोरेज यहाँ से इसका कनेक्शन होता है। कुछ और अदर ड्राइव होती है जिसे हम बोलते हैं सीडी रिराइटेबल जो होती है। उसके बाद थंब ड्राइव होती है, पेन ड्राइव जिसे बोलते हैं, टेप ड्राइव होती है, सभी ऑफलाइन स्टोरेज कहलाती है। इसके बाद सेकेंडरी जो स्टोरेज है हम यहाँ देखें तो सेकेंडरी स्टोरेज के अंतर्गत प्राइमरी जो होती है वो कहलाती है हार्ड डिस्क, और ये सीपीयू का अभिन्न अंग कहलाता है। सीपीयू के अंतर्गत ये लगी रहेगी, अगर नहीं लगी रहेगी तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है मतलब कंप्यूटर बूट नहीं होगा, कंप्यूटर बूट करने में प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम आपका इंस्टॉल कहाँ होता है, हार्ड डिस्क में, और लोड करके वो कहाँ लाता है, Primary Memory यानी RAM में लेकर आता है सीपीयू। तो जब तक कि Secondary Memory जो हार्ड डिस्क है वो नहीं लगी रहेगी तब तक कंप्यूटर यहाँ पर स्टार्ट नहीं होने वाला, ये आप देख सकते हैं। अब वर्तमान में जो है हार्ड डिस्क का ही एक काम करने के लिए सब्सटीट्यूट आ गया है सॉलिड स्टेट ड्राइव, जिसे एसएसडी बोला जाता है। और हार्ड डिस्क से इसकी क्षमता जो है काफ़ी अधिक, मतलब जो है क्षमता की बात नहीं, स्पीड काफ़ी तेज़ है, स्पीड काफ़ी तेज़ है, इसके कारण कंप्यूटर की स्पीड भी काफ़ी तेज़ हो जाती है। और ये जो है महंगे, मतलब हार्ड डिस्क से काफ़ी महंगी होती है, ठीक है, वर्तमान में देखने को मिलती है, जैसे दो सौ छप्पन है, एक सौ अट्ठाईस है, इस प्रकार की जीबी में देखने को मिलती है, पाँच सौ जी बी, पाँच सौ बारह जी बी में देखने को मिलती है, एक हज़ार में देखने को मिलते हैं, दस सौ चौबीस में। तो ये सॉलिड स्टेट ड्राइव काफ़ी महंगी होती है हार्ड डिस्क की अपेक्षा। उसके अलावा यूएसबी थंब ड्राइव की अगर बात करें तो ये पेन ड्राइव होती है, मतलब डाटा को एक जगह से दूसरी जगह पोर्ट करने के लिए या ले जाने के लिए यहाँ पे इसका यूज़ किया जाता है। पेन ड्राइव यहाँ देख सकते हैं अलग अलग कैपेसिटी में चार जी बी, आठ जी बी, सोलह जी बी, बत्तीस जी बी, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस, इस प्रकार ये कैपेसिटी में देखने को मिलती हैं। रिमूवेबल डिस्क भी इनको बोला जाता है। फिर एक एच डी कार्ड होते हैं, कैमरा में, मोबाइल में या फिर मेमोरी कार्ड के सहायता से हम जो है इनका यूज़ कर सकते हैं। एच डी कार्ड अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं, माइक्रो मिनी जो कार्ड होते हैं वो भी यहाँ पे एच डी कार्ड की श्रेणी में आते हैं। तो इनका उपयोग भी जो है हम एक प्रकार से डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ करते हैं। सी डी, सी डी मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क होती है, एक डिस्क होती है, ठीक है, डिस्क इसका भी डाटा को जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए किया जाता है उपयोग। पहले फ्लॉपी डिस्क यूज़ होती थी, परंतु सी डी के आ जाने से उन फ्लॉपी का जो चलन है वो कम हो गया, क्योंकि फ्लॉपी की जो कैपेसिटी है वो कम हुआ करती है और सी डी की कैपेसिटी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, यानी कि सात सौ एम बी के आसपास देखने को मिलती है। अब डी वी डी जो है, डी वी डी की जो मिनिमम कैपेसिटी है फोर पॉइंट सेवन जी बी देखने को मिलती है, सी डी का ही अपग्रेडेबल रूप है। डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क या डिजिटल वीडियो डिस्क इसको बोला जाता है। उसके बाद फ्लॉपी डिस्क होती है, फ्लॉपी डिस्क जो होती है सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में यूज़ होती थी पोर्ट डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए, परंतु वर्तमान में इसका चलन बंद हो गया है। टेप ड्राइव भी वर्तमान में बंद हो गई, ये भी सेकेंडरी स्टोरेज के अंतर्गत आती है। तो ये कुछ बेसिक ओवरव्यू हमने देखे किसका, मेमोरी का। इसके बाद हम जो है Primary Memory के बारे में कुछ चीज़ें यहाँ देख लेते हैं। देखिए Primary Memory जिसे टेम्परेरी मेमोरी भी बोला जाता है, परंतु ROM जो होती है टेम्परेरी मेमोरी की श्रेणी में नहीं आती। तो मेमोरी जो होती है कंप्यूटर का महत्वपूर्ण भाग होता है, जहाँ मतलब जो Primary Memory होती है जहाँ पर डाटा, सूचना, जो प्रोग्राम होते हैं, प्रक्रिया मतलब प्रोसेस के दौरान यहाँ पर उपस्थित रहते हैं, आवश्यकता पड़ने पर यहाँ से तुरंत उपलब्ध हो जाते हैं। और यह मेमोरी अस्थिर मेमोरी कहलाती है, क्योंकि इसमें लिखा गया डाटा कंप्यूटर के ऑन होने तक ही यहाँ पर स्टोर रहेगा और बंद होने के पश्चात या बिजली जाने के पश्चात इसमें से डाटा मिट जाता है और इसे प्राथमिक मेमोरी या मुख्य मेमोरी भी कहा जाता है। तो इसके अंतर्गत हमने देखे थे, देखिए टाइप्स ऑफ मेमोरी यानी कि RAM देखे। RAM के अंतर्गत दो चीज़ें, एस RAM स्टैटिक RAM और दूसरी होती है डी RAM यानी कि डायनेमिक RAM. RAM क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है और दूसरा होता है ये वाली जो होती है टेम्परेरी मेमोरी नहीं कहलाती परंतु Primary Memory का ही पार्ट कहलाता है। तो इसके अंतर्गत तीन देखें, रीड ओनली मेमोरी के अंतर्गत पी पी ROM यानी कि programmable read only memory, erasable programmable read only memory और electrically erasable programmable read only memory. ये तीन मेमोरी किसके अंतर्गत होती है, ROM के अंतर्गत होती है। तो चलिए एक एक करके यहाँ जान लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं RAM के बारे में। तो RAM क्या होती है, RAM का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। और RAM यहाँ देखें तो देखिए अस्थायी मेमोरी होती है, यानी टेम्परेरी मेमोरी इसको बोला जाता है। कीबोर्ड या अन्य किसी इनपुट डिवाइस के माध्यम से इनपुट किया गया जो प्रोसेस के पहले जो डाटा होता है वो कहाँ पे स्टोर रहता है, वो RAM में ही स्टोर होता है। RAM उसी प्रकार काम करती है जैसे किसी ऑफिस है कोई संस्थान में रिसेप्शनिस्ट काम करती है, उसी प्रकार यहाँ RAM काम करती है कंप्यूटर के अंतर्गत, सीपीयू के अंतर्गत। और सीपीयू में आवश्यकता पड़ने पर यहाँ से जो है डाटा को या जो भी निर्देश है, जो भी सीक्वेंस में रखे गए जो प्रोग्राम है उनको RAM से प्राप्त कर लिया जाता है। प्रोग्राम अस्थायी रूप से संग्रहित यहाँ पर रहता है। कंप्यूटर बंद हो जाने, बिजली चले जाने के कारण जो है यहाँ पे RAM से डेटा को यहाँ पे हट जाता है, RAM से ऑटोमेटिक डाटा हट जाता है। RAM को वॉलेटाइल यानी कि अस्थायी मेमोरी कहा जाता है। RAM की क्षमता या आकार कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे चार एम बी, आठ एम बी, सोलह एम बी, बत्तीस एम बी, इस प्रकार बढ़ा दो सौ छप्पन एम बी। परंतु वर्तमान में अगर बात करें तो चार जी बी, आठ जी बी, सोलह जी बी इस प्रकार की RAM देखने को मिलती है। और ये जो RAM होती है डायनेमिक RAM होती है, सिंक्रोनस RAM होती है, स्टैटिक RAM. तो डायनेमिक RAM, सिंक्रोनस RAM और स्टैटिक RAM क्या होती है वो हम देख लेते हैं। तो पहली चीज़ होती है डायनेमिक RAM. डायनेमिक RAM को संक्षिप्त रूप में डी RAM बोला जाता है। और RAM जो होती है सबसे अधिक रिफ्रेश रेट यहाँ पे मानती है और प्रत्येक बार रिफ्रेश करने में पिछला डाटा यहाँ से उड़ जाता है, डिलीट हो जाता है। ठीक है, उड़ता नहीं है, डिलीट हो जाता है या हट जाता है या मिट जाता है। रिफ्रेश अर्थात जो होता है चिप को विद्युत आवेशित करना, तो इसके कारण डाटा यहाँ से बार बार जो है डिलीट हो जाता है और यह एक सेकंड में लगभग हज़ारों बार रिफ्रेश होता है। प्रत्येक बार रिफ्रेश होने के कारण यह जो है पहले के पहले की जो विषय वस्तु उसको मिटा देता है। इसके जल्दी जल्दी रिफ्रेश होने के कारण इसकी गति जो है कम हो जाती है। तो ये सारी चीज़ हमको देखने को मिलती है। इसके बाद सिंक्रोनस RAM की अगर बात करें तो सिंक्रोनस RAM जो है डी RAM की अपेक्षा ज़्यादा तेज़ होती है और इसकी गति जो है, इसकी गति के कारण यह जो है सीपीयू की घड़ी की गति के अनुसार जो है रिफ्रेश होती है। ठीक है, सीपीयू घड़ी की गति के अनुसार यहाँ रिफ्रेश होती है और डी RAM से अधिक समय, मतलब यहाँ देखिए, इसलिए डी RAM की अपेक्षा डाटा को तेज़ी से स्थानांतरित या ट्रांसफ़र कर देती है। और तीसरा जो प्रकार होता है RAM के अंदर ही क्या कहलाता है, स्टैटिक RAM. स्टैटिक RAM जो होती है, स्टैटिक RAM ऐसी RAM होती है जो कम रिफ्रेश मांगती है और कम रिफ्रेश मांगेगी यानी कि डाटा को मेमोरी में अधिक समय तक यहाँ पे स्टोर किया जाएगा। और डी RAM के डी RAM की अपेक्षा एस RAM जो है तेज़ होती है और महंगी भी होती है। इसके बाद जो ROM है, ROM हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। इसके पहले हम देख लेते हैं हमने क्या क्या चीज़ें यहाँ पे पढ़ ली हैं।
तो हमने पढ़े हैं मेमोरी के बारे में, मेमोरी होती क्या है, कंप्यूटर का ब्रेन जो होता है उसी प्रकार यहाँ कंप्यूटर की मेमोरी होती है। ब्रेन हालांकि सीपीयू कहलाता है, परंतु ब्रेन में ही मेमोरी इनबिल्ट होती है मनुष्य के अंतर्गत, वो हमने देखे। मेमोरी क्या होती है सारी चीज़ यहाँ देख लिए। बिट और बाइट क्या होता है, किस प्रकार ये जो है मेमोरी मेजरमेंट है, मतलब सबसे छोटी जो मेमोरी मेजरमेंट है वो हमने देखी यूनिट, और सबसे बड़ी हमने देखे जीबी। इसके बाद हमने मेमोरी के प्रकार देखे, मेमोरी के प्रकार प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी के अंतर्गत कैश, RAM और ROM देखें। सेकेंडरी के अंतर्गत विभिन्न प्रकार की चीज़ें देखें, हार्ड डिस्क है, एसएसडी है, थंब ड्राइव है। इसके बाद हमने जो है Primary Memory में देखे, Primary Memory में आपको RAM देखने को मिलती है, ROM देखने को मिलती है, जिसमें से हमने अभी इसमें जो है एस RAM के बारे में जान लिए, डी RAM और सिंक्रोनस RAM के बारे में हमने जान लिए। अब बात करेंगे हम नेक्स्ट में ROM के बारे में। तो I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Telegram चैनल है और एंड्रॉयड एप्लीकेशन है जो प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और किसी प्रकार का डाउट होता है आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। चलिए हम पढ़ने वाले हैं अब ROM के बारे में। ROM को बोला जाता है रीड ओनली मेमोरी। और हमारे जो चल रहा है कंप्यूटर के जो बेसिक यहाँ पे क्लास चल रही है, जिसमें हम बहुत सारी चीज़ें अभी कवर कर चुके हैं। तो एक बार हम देख लेते हैं, जैसे कि पीछे आप देख सकते हैं हमने जो मेमोरी है, मेमोरी के बारे में यहाँ बेसिक तौर पर जाना और उसी के अंतर्गत ये टॉपिक है हमारा। जैसे कि पहली जो मेमोरी थी हमारी टाइप्स ऑफ मेमोरी के अंतर्गत, मतलब जो Primary Memory है RAM है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जिसमें दो प्रकार हमने देखे थे। एक और है एस मतलब सिंक्रोनस RAM है, तो तीन इसके अंतर्गत देखे थे। और अभी हम देखने वाले यहाँ पर ROM के बारे में। तो ROM होती क्या है, ROM का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। और रीड ओनली मेमोरी एक प्रकार की ये भी Primary Memory है, परंतु फ़र्क इतना है कि ये स्थायी मेमोरी है, क्योंकि इसमें जो है बायोस प्रोग्राम इंस्टॉल मतलब होता है, बायोस प्रोग्राम यहाँ पे स्टोर होता है जो कि ओनली रीड ओनली रहता है। यानी कि अगर बात करें हम यहाँ पे तो इसको डिलीट कर पाना संभव नहीं होता, पर कुछ कुछ विशेष टेक्निक के माध्यम से इसको जो है हटाया जा सकता है और फिर से इसमें से इसमें जो है प्रोग्राम को इंस्टॉल किया जा सकता है। तो यहाँ देखिए ROM का पूरा नाम रीड ओनली मेमोरी है और एक स्थायी मेमोरी यानी कि परमानेंट मेमोरी होती है, जिसमें कंप्यूटर के निर्माण के समय प्रोग्राम को स्टोर कर दिया जाता है, ठीक है। और इस मेमोरी में स्टोर जो प्रोग्राम है परिवर्तित और नष्ट नहीं किए जा सकते, उन्हें केवल पढ़ा जा सकता है, इसलिए इसको रीड ओनली मेमोरी बोला जाता है। और यह जो है रीड ओनली मेमोरी इसलिए कहलाती है क्योंकि यहाँ आप देखिए कंप्यूटर का स्विच ऑफ होने के बाद भी यहाँ पे जो ROM में स्टोर डाटा है या ROM में संग्रहित जो डाटा है वो कभी नष्ट नहीं होता, ठीक है। और ये वॉलेटाइल या स्थायी मेमोरी यहाँ पे नॉन वॉलेटाइल या स्थायी स्थायी मेमोरी देखने को मिलती है। इसके तीन प्रकार है, एक तो पी ROM है, एक ई पी ROM है और एक डबल ई पी ROM है। तो पी ROM जो होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी होता है, ई पी ROM जो होता है erasable programmable read only memory होता है, और डबल ई पी ROM का मतलब होता है electrically erasable programmable read only memory होता है। तो तीनों के बारे में हम थोड़ा थोड़ा जानकारी देख लेते हैं। जैसे पी ROM का मैंने बताया प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, तो यह एक ऐसी मेमोरी होती है इसमें एक बार जो है डाटा संग्रहित हो जाता है यानी स्टोर हो जाता है, उसके बाद उसको मिटाया नहीं जा सकता, ना ही उसमें परिवर्तन किया जा सकता है। दूसरी जो होती है डब ई पी ROM यानी कि erasable programmable read only memory, तो यह जो है पी ROM, मतलब पी ROM जो है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी की तरह ही होता है, लेकिन इसमें संग्रहित जो प्रोग्राम है, जो स्टोर प्रोग्राम है, वो कुछ परावैगनी तरंगों या परावैगनी अल्ट्रावायलेट जो रेज होती है उसके द्वारा मिटाया जा सकता है और नए प्रोग्राम को फिर से स्टोर किया जा सकता है। और तीसरे नंबर की जो होती है डबल ई पी ROM, तो एक प्रकार की ये जो है electrically erasable program erasable programmable electrically erasable programmable read only memory है। तो यहाँ देखिए एक एक इरेजेबल यहाँ पे भी और आएगा, एक जो है यहाँ पे इसको आप लगा सकते हैं, electrically erasable programmable read only memory होता है। और एक नई तकनीक है, मतलब ये जो डबल ई पी ROM है जिसमें मेमोरी से प्रोग्राम को विद्युतीय जो विधि है उसके द्वारा यहाँ पे मिटाया जा सकता है और नए प्रोग्राम को स्टोर किया जा सकता है। तो ये तीन प्रकार थे किसके, रीड ओनली मेमोरी के। रीड ओनली मेमोरी एक प्रकार की क्या है, स्थायी मेमोरी है, Primary Memory है, परंतु स्थायी मेमोरी है जिसमें बायोस प्रोग्राम इंस्टॉल होता है। फिर बाद में देखते हैं, हमने अभी देखे Primary Memory, और Primary Memory क्या और मेमोरी क्या होती है, जो वर्किंग होता है कंप्यूटर का उसको स्टोर करने का काम करती है। और इसमें जो है मतलब जो RAM है, RAM में डाटा क्या होता है, जब तक ये कंप्यूटर ऑन होता है तब तक वहाँ पे स्टोर होता है, नहीं तो नष्ट हो जाता है। परंतु जो ROM है, ROM में बायोस प्रोग्राम यहाँ पे देखने को मिलता है। अब दूसरी जो होती है Secondary Memory होती है, द्वितीयक जो स्टोरेज डिवाइस है उसको हम बोलते हैं यहाँ पे, इनको ऑक्सिलरी स्टोरेज डिवाइस भी बोला जाता है, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस भी बोला जाता है, ठीक है। तो यह कंप्यूटर का वह भाग होती है जहाँ पर मतलब जब कंप्यूटर में काम हो जाता है Primary Memory के अंतर्गत जो भी हमको डिस्प्ले आ जाता है, तो उसके बाद हम चाहते हैं कि इसको भविष्य के लिए सेव कर दे, भविष्य के लिए सुरक्षित कर दे, तो जाकर कहीं जो है कहाँ पर स्टोर होती है, इस मेमोरी में। तो Secondary Memory का मतलब नाम से स्पष्ट है, परंतु इसमें से एक ऐसी जो मेमोरी है जिसको बोला जाता है हार्ड डिस्क। तो ये जो होती है Secondary Memory तो है, परंतु जो स्विच सीपीयू रहता है, सीपीयू के साथ में जो कैबिनेट रहता है, कैबिनेट के साथ में ये इनबिल्ट रहती है हमेशा। तो ये डेडिकेटेड मतलब उसके साथ में अगर नहीं लगी रहेगी तो क्या होगा, कंप्यूटर ऑन होने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम आपका कंप्लीट रूप से इंस्टॉल होता है और लोड होकर कहाँ आता है, Primary Memory अर्थात RAM में आता है। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के अंतर्गत जो हार्ड डिस्क है उसको सबसे प्राइमरी यहाँ पे सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के रूप में माना जाता है। और यह देखिए ये जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है ये कंप्यूटर का भाग नहीं होती है, इसको कंप्यूटर में अलग से जोड़ा जाता है। इसमें जो डाटा स्टोर किया जाता है वह स्थायी होता है, अर्थात कंप्यूटर बंद होने के बाद डाटा यहाँ से डिलीट नहीं होता। आवश्यकता पड़ने पर भविष्य में उसको जो है भविष्य के लिए उसमें सेव किया जा सकता है, उसको ओपन करके देखा जा सकता है, उसमें सुधार किया जा सकता है और उसको डिलीट भी किया जा सकता है यूज़र के द्वारा, अपने आप डिलीट नहीं होगा। इसकी स्टोरेज क्षमता काफ़ी अधिक होती है, जैसे कि आप वर्तमान में देख सकते हैं वन टी बी के आसपास जो है मिनिमम जो रिक्वायरमेंट रहती है, जैसे लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, इनमें हम जब परचेस करते हैं तो, तो यहाँ पे इनकी जो कैपेसिटी है वो देखने को मिलती है हार्ड डिस्क की। और मेमोरी कार्ड भी आज की डेट में अगर देखें तो बहुत मतलब one twenty five, one twenty eight G B के आसपास जो है, सिक्सटी फोर जी बी के आसपास यहाँ पे मेमोरी कार्ड देखने को मिलते हैं, पेन ड्राइव देखने को मिलती हैं। तो काफ़ी अधिक क्षमता में हमको स्टोरेज डिवाइस देखने को मिलती है, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। और Primary Memory की अगर बात करें तो यहाँ पे जो क्षमता है इसकी कम होती है सेकेंडरी के मतलब उसमें उसकी अपेक्षा। परंतु यहाँ देखिए जो स्थानांतर मतलब जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है उसमें जो डाटा होता है वो एक जगह दूसरी जगह यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ले जा सकते हैं, ला सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के अंतर्गत फ्लॉपी डिस्क देखने को मिलती है, हार्ड डिस्क देखने को मिलती है, कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि जिसे हम सीडी बोलते हैं, ऑप्टिकल डिस्क यहाँ पे देख सकते हैं, मेमोरी कार्ड देख सकते हैं, पेन ड्राइव देख सकते हैं, ये सभी चीज़ें यहाँ पे हमको देखने को मिलती है। अब बात करें यहाँ पे सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस कौन कौन सी, यहाँ देखिए हमने वैसे तो देख ली है, जैसे हार्ड ड्राइव है, हार्ड डिस्क जिसे बोलते हैं, एसएसडी है, एसएसडी मतलब क्या होता है, सॉलिड स्टेट ड्राइव होता है। थंब ड्राइव, थंब ड्राइव का मतलब होता है, यहाँ पे हम देख सकते हैं। पेन ड्राइव की बात करें तो पेन ड्राइव हमको देखने को मिलती है। S D card, S D card अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। सीडी हो सकती है, सीडी को क्या बोला जाता है, कॉम्पैक्ट डिस्क बोला जाता है सीडी को। डीवीडी, डीवीडी को डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क बोला जाता है, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद फ्लॉपी डिस्केट होता है। फ्लॉपी डिस्क जब चलती थी डाटा पोर्टेबल यानी डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए, तो यहाँ पे सीडी और डीवीडी का चलन नहीं था, परंतु जैसे ही इनका चलन आया तो जो फ्लॉपी डिस्क है ये इसकी जो मतलब चलन है बंद हो गया। क्यों? क्योंकि सीडी और डीवीडी की जो क्षमता है स्टोरेज की वो काफ़ी अधिक है फ्लॉपी से। टेप ड्राइव भी यूज़ होता है किसके लिए, हार्ड ड्राइव मतलब जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के लिए। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले बात करते हैं हार्ड डिस्क की। तो हार्ड डिस्क मैं देखता दिखा देता हूं आपको। देखिए इस प्रकार की संरचना रहती है, इसको हम स्ट्रक्चर के फॉर्म में भी देखेंगे। जैसे जो गोल वाली चकती दिख रही है इनको बोला जाता है प्लेटर, और जहाँ पे ये फंसी होती है जो प्लेटर्स होती है उसको स्पेंडल बोला जाता है। यहाँ देखिए ये जो पॉइंट दिख रहा है इसको रीड राइट हेड बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये देखिए हमारी सीडी में जो भी स्टोर रहता है, जो मतलब यहाँ पे देखिए जो प्लेटर्स में जो भी स्टोर रहता है डाटा, उसको यहाँ पे रीड और राइट करने का काम करता है रीड राइट हेड, ठीक है। लेंस भी होता है जैसे डीवीडी प्लेयर में देखेंगे, ये आर्म होता है कंप्लीट रूप से, ठीक है। और बाकी की चीज़ें हमारे लिए कोई मतलब यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं, बस आपको प्लेटर्स याद रखना है। प्लेटर्स गोल वाली, स्पेंडल जिसमें फंसा होता है, रीड राइट हेड होता है, और ये जो तीन चीज़ हमको यहाँ पे इसमें काम करने योग्य बनाती है। दूसरी इसी के आ, मतलब अल्टरनेट में हम देख सकते हैं एसएसडी आती है। एसएसडी को बोला जाता है सॉलिड स्टेट ड्राइव बोला जाता है। सॉलिड स्टेट ड्राइव का मतलब होता है ये जो होती है काफ़ी फास्ट होती है और काफ़ी महंगी होती है, मतलब कम क्षमता में जो है काफ़ी अधिक प्राइस की यहाँ देखने को मिलती है। चिप ले चिप जैसी यहाँ देख रही है आपको प्लेटर्स नहीं होती और काफ़ी जो स्पीड इसकी काफ़ी तेज़ होती है। यहाँ देख सकते हैं देखिए कैसे कंट्रोलर है और ये N N D flash memory यहाँ देखने को मिलती है। तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी अधिक तेज़ है किसकी अपेक्षा, हार्ड डिस्क की अपेक्षा। तो यहाँ देख सकते हैं हम देखिए हार्ड डिस्क और एसएसडी के बारे में। तो ये एक और चीज़ आपको दिख रही है किसके बारे में, हार्ड डिस्क के बारे में। तो आपको प्लेटर्स जैसे कि मैंने बताया रीड राइट हेड है, स्प्लेन स्पेंडल है, उसके बाद इक्वेटर है, हाउसिंग है, पावर कनेक्टर है, पीसीबी है, प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, यह देख सकते हैं हम। तो ये कंप्लीट रूप से आप देख सकते हैं इसकी संरचना हार्ड डिस्क की, ठीक है। अब यहाँ देखिए इसके बारे में कुछ ये एक और संरचना आप देख लीजिए, जैसे ये कंप्लीट रूप से आप देखिए एक से अधिक प्लेटर्स हो सकती है एक हार्ड डिस्क में, और जिसमें ये कनेक्ट रहती है यहाँ पे देखिए जो रीड राइट हेड जिसमें कनेक्ट रहता है उसको आर्म असेंबली बोला जाता है, ठीक है। और यहाँ रीड राइट हेड सभी में देख सकते हैं। और ये जो हार्ड डिस्क है, ये प्लेटर्स है, वो ट्रैक और सेक्टर्स में बटी होती है। तो ट्रैक का मतलब होता है जैसे गोल जो राउंड चल रहा है, ये वाला जो है कंप्लीट रूप से ट्रैक कहलाता है। और ये जो टुकड़ों में बटी रहती है ट्रैक अलग अलग भागों में, इसको सेक्टर्स बोला जाता है। जब भी कभी हमको डाटा को स्टोर करना होता है हार्ड डिस्क में, तो उसको पहले फॉर्मेट करना होता है। फॉर्मेट करने का मतलब इस प्रकार से उसको सजाना ताकि वो ट्रैक और सेक्टर में आसानी से डिवाइड हो जाए। जब ये ट्रैक और सेक्टर में डिवाइड हो जाती है तो यहाँ पे आपको डाटा आसानी से स्टोर हो जाता है, ठीक है। जब तक कि ट्रैक और सेक्टर में डिवाइड नहीं होगी, डाटा स्टोर नहीं होने वाला। तो हार्ड डिस्क या HDD जिसे बोलते हैं, एक ही बात है ये। और ये एक फिजिकल डिस्क होती है जिसको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। और ये कंप्यूटर में सभी छोटी बड़ी फाइल्स जो भी स्टोर होती है सभी हार्ड डिस्क में होती है। और RAM और हार्ड डिस्क में फ़र्क होता है कि हार्ड डिस्क वो चीज़ होती है जो स्टोर करने के काम आती है और RAM वो चीज़ होती है जो कंप्यूटर में, कंप्यूटर को चलाने के काम आती है। जब हम कंप्यूटर को बंद कर देते हैं तो RAM का डाटा यहाँ पे डिलीट हो जाता है, परंतु कंप्यूटर को बंद करने के पश्चात हार्ड डिस्क का डाटा यहाँ पे डिलीट नहीं होता। बस दोनों में ये फ़र्क होता है। हालांकि अपनी इच्छा अनुसार इसमें से इरेज किया जा सकता है, एडिट किया जा सकता है, भविष्य के लिए सेव किया जा सकता है और ओपन करके देखा जा सकता है। इसके बाद हार्ड डिस्क के अंदर एक डिस्क जो घूमती है, ये वाली जो डिस्क है वो घूमती है काफ़ी तेज़ गति से, ठीक है। उतनी ज़्यादा तेज़ी से डेटा को स्टोर या रीड किया जाता है जितनी तेज़ गति से वो घूमेगी। और यहाँ स्पीड को मापने के लिए आरपीएम यानी कि रेवोल्यूशन पर मिनट से इसको मापा जाता है। हार्ड डिस्क जो है चौवन सौ आरपीएम या बहत्तर सौ आरपीएम की होती है। बहत्तर सौ आरपीएम की हार्ड डिस्क जो है चौवन सौ आरपीएम वाली से ज़्यादा तेज़ होती है। नाम यहाँ देखिए, संख्या से ही हम पहचान सकते हैं इसको। इसकी संरचना और कार्यविधि देख लेते हैं थोड़ी सी बेसिक रूप से। तो देखिए, हार्ड डिस्क जो होती है चुंबकीय डिस्क से मिलकर बनी होती है और इसमें डाटा को पढ़ने एवं लिखने के लिए एक हेड होता है। हार्ड डिस्क में एक सेंटर शाफ्ट होता है, चुंबकीय डिस्क लगी होती है इसमें। हार्ड डिस्क की ऊपरी सतह पर जो है एवं निचली सतह पर डाटा स्टोर नहीं होता, ठीक है। और यहाँ देखिए बाकी सभी जो सतह होती है उसमें डाटा स्टोर होता है। प्लेट में जो है ट्रैक और सेक्टर जैसे कि मैंने बताया था इसमें होता है, और ट्रैक जो सेक्टर होते हैं उसमें डाटा स्टोर होता है। एक सेक्टर में 512 बाइट का डाटा स्टोर होता है। इसके अलावा जो डाटा है, डाटा को स्टोर एवं पढ़ने के लिए तीन तरह के समय यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जो कि देख सकते हैं सीक टाइम होता है, लेटेंसी टाइम होता है और ट्रांसफर टाइम होता है। तो सीक टाइम की अगर बात करें तो डिस्क में डाटा को रीड या राइट करने के वाले जो ट्रैक होते हैं उस तक पहुँचने में लगा समय सीक टाइम कहलाता है, ठीक है। और लेटेंसी टाइम की बात करें तो ट्रैक में डाटा के सेक्टर तक पहुंचने में लगा समय लेटेंसी टाइम कहलाता है। और ट्रांसफर रेट की अगर बात करें तो यहाँ पर सेक्टर में डाटा को लिखने एवं पढ़ने में जो समय लगता है उसे ट्रांसफ़र रेट कहा जाता है। तो ये तो हो गई कुछ बेसिक हमने हार्ड डिस्क के बारे में यहाँ पे देखें, ठीक है। अब बात करते हैं हम किसकी, नेक्स्ट हम देखते हैं सॉलिड स्टेट ड्राइव, जिसे हम बोलते हैं एसएसडी। शॉर्ट में अगर क्या बोलें इसको, एसएसडी इसको बोला जाता है। तो एसएसडी यानी सॉलिड स्टेट ड्राइव एक प्रकार का नॉन वोलेटाइल जो स्टोरेज मीडिया इसको बोला जाता है, यानी कि एक प्रकार से स्थायी मेमोरी इसको बोला जाता है, जैसे कि हार्ड डिस्क है। सॉलिड स्टेट जो है फ्लैश मेमोरी पर लगातार डेटा स्टोर करता है। तो ये देखिए फ्लैश मेमोरी मतलब यहाँ पे प्लेटर्स का उपयोग नहीं किया गया, यहाँ पे चिप लेवल जो पेन ड्राइव होती है, पेन ड्राइव जैसे यहाँ संरचना देखने को मिल रही है आपको, मल्टीपल चिप यहाँ पे देखने को मिलती है। यह भी हमारे कंप्यूटर में उपलब्ध हार्ड डिस्क की तरह ये डेटा को स्टोर करने के काम आती है, लेकिन हार्ड डिस्क से ये काफ़ी तेज़ गति से काम करती है। इसकी प्राइस भी काफ़ी अधिक महंगी होती है। इसके अलावा एसएसडी जो है हार्ड डिस्क का अपडेटेड या नया वर्जन हम बोल सकते हैं, जिसमें जिसे जो है नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके यहाँ बनाया गया है। यह साधारण हार्ड डिस्क के मुकाबले वजन में काफ़ी हल्की होती है, छोटी होती है और काफ़ी महंगी यहाँ देखने को मिलती है। ठीक है, आज की डेट में अगर देखें तो हर एक लैपटॉप में यहाँ पे हार्ड डिस्क जो है इनबिल्ट आ रही है, अगर नहीं भी आ रही तो यूज़र के द्वारा इसको यहाँ पे अलग से कॉन्फ़िगर करा लिया जाता है। एसएसडी के प्रकार देख लेते हैं। एसएसडी के प्रकार आपको अलग-अलग देखने को मिलेंगे, तो कुछ बेसिक आप देख सकते हैं। यहाँ देखिए साटा एसएसडी देखने को मिलते हैं। साटा मतलब होता है जो, चलिए यहाँ आपको क्वेश्चन का आंसर बताना, साटा का फुल फॉर्म क्या है, सभी चीज़ें मैं बता दूंगा तो आपका काम क्या रहेगा। तो साटा का फुल फॉर्म आपको कमेंट बॉक्स में बताना। और इस तरह की जो एस हार्ड डिस्क है एसएसडी में एक लैपटॉप या एक हार्ड ड्राइव की तरह ही दिखती है, जो कि सिंपल साटा कनेक्टर की जो सपोर्ट है या साटा कनेक्टर को यहाँ सपोर्ट करती है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हार्ड डिस्क होती है। यह एसएसडी का यह सबसे सिंपल फॉर्म फैक्टर है जिसे हम देखकर पहचान सकते हैं। और सबसे पहले मार्केट में इसी तरह की हार्ड डिस्क यहाँ पे या एसएसडी देखने को मिली थी। इस तरह की एसएसडी को आजकल जो है चलने वाले किसी भी पीसी में यहाँ पे इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरी जो होती है एम साटा, ठीक है, तो चलिए यहाँ पर साटा का फुल फॉर्म तो यहाँ देखने को मिल गया आपको, सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। अब आपको जो है कुछ और क्वेश्चन पूछूंगा मैं, फिर भी आप जो है सर्च कर लिया करिए जो भी मैं पूछता हूँ। तो एम साटा यानी कि माइक्रो साटा जो है SSD, normal SATA SSD से कनेक्टिविटी और फॉर्म फैक्टर दोनों यहाँ अलग होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये वर्तमान में लैपटॉप के अंदर इनबिल्ट होती है और यह नॉर्मल एसएसडी से साइज़ में काफ़ी छोटी होती है, दिखने में काफ़ी अलग होती है और एक तरह से यह सामान्य RAM मतलब RAM जैसी दिखती है, RAM स्टिक की तरह ही दिखाई देती है। और इसकी कनेक्टिविटी हर पीसी में नहीं की जा सकती। जहाँ पे इसका पोर्ट होगा, जैसे M dot two S S D होती है या फिर जो भी होती है, तो उनका पोर्ट होता है तो ही यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, उसको अटैच कर सकते हैं लैपटॉप या पीसी के अंदर। ये देखिए एम डॉट टू जैसे कि मैंने बताया, तो एम डॉट टू ये दिख रही है आपको। और इस तरह की एस एस डी दिखने में तो एम साटा की तरह ही दिखती है, लेकिन यह इसका अपडेटेड वर्जन होती है एम साटा का, जो एम साटा से काफ़ी फास्ट होती है, लेकिन छोटी होने के बावजूद भी यह दोनों तरह की कनेक्टिविटी को सपोर्ट करती है। यानी इसे नॉर्मल साटा केबल से भी कनेक्ट कर सकते हैं और एम साटा जो है उसके हिसाब से भी यहाँ पे इसको कनेक्ट किया जा सकता है। तीसरे प्रकार होता है S S S S H D होता है, यानी कि हार्ड डिस्क और एस एस डी दोनों को मिलाकर ये बनाया जा सकता है। तो यहाँ पूरी तरह से एस एस डी नहीं है, बल्कि सॉलिड स्टेट ड्राइव और हार्ड डिस्क दोनों से मिलकर ये कॉम्बो बनी है, जिसे डबल एस एच डी बोला जाता है। और इसमें कुछ मेमोरी एस एस डी की होती है और कुछ मेमोरी हार्ड डिस्क की होती है, यानी कि हार्ड डिस्क और एस एस डी दोनों के बीच की मेमोरी इसको बोला जाता है। और लैपटॉप में काफ़ी जो है इसको इस्तेमाल किया जाता है वर्तमान में।
वर्किंग देख लेते हैं एसएसडी की, उसके बाद हम बाकी की चीज़ें बाद में देखेंगे। तो हार्ड डिस्क में एक मैग्नेटिक डिस्क होती है जिसमें घूमने के वजह से हार्ड डिस्क डेटा में ट्रांसफ़र और एक्सेस हो पाता है, लेकिन एसएसडी ऐसा नहीं होता। एसएसडी में सारा काम जो है सेमीकंडक्टर यानी चिप लेवल पर होता है। इसमें कई सारी चिप्स लगी होती है, जैसे कि मैंने अभी दिखाया था आपको, बिल्कुल RAM की तरह होती है, क्योंकि सेमीकंडक्टर मैग्नेट से ज़्यादा अच्छे से आपस में कम्युनिकेट कर पाते हैं, इसलिए ये काफ़ी फास्ट होती है। अब थोड़ा सा अंतर देख लेते हैं एसएसडी और हार्ड डिस्क में। और एसएसडी की स्पीड हार्ड डिस्क की अपेक्षा काफ़ी फास्ट होती है, जबकि हार्ड डिस्क जो होती है एसएसडी से बहुत ज़्यादा स्लो होती है। हार्ड डिस्क के मुकाबले काफ़ी कम पावर लेती है एसएसडी जो होती है। एसएसडी एक नॉर्मल हार्ड डिस्क के मुकाबले साइज़ में भी काफ़ी छोटी होती है, क्योंकि हार्ड डिस्क एक मैकेनिकल ड्राइव होती है जो कि हार्ड डिस्क के घूमने से चलती है, इसलिए यह थोड़ा जो है नॉइज़ भी करती है, यानी कि आवाज़ करती है। जबकि एसएसडी एक फ्लैश स्टोरेज डिवाइस है जिसमें चिप लगे होते हैं, इसलिए यह बिल्कुल भी जो है नॉइज़ यानी कि आवाज़ नहीं करती या फिर हल्ला नहीं करती। एसएसडी जो है हार्ड डिस्क के मुकाबले काफ़ी महंगी होती है। अगर 240 जीबी के हार्ड डिस्क यहाँ पे देखने को मिलती है तो 240 तो यहाँ पे 4000 के आसपास देखने को मिलती है। जबकि यहाँ देखें वन टीबी हार्ड डिस्क आपको कितने में देखने को मिलेगी, इससे कम प्राइस में देखने को मिल जाएगी मार्केट में। अब जो फ्लॉपी डिस्क है वो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो इसके पहले हम जो है क्या क्या पढ़ लिए हैं वो हम एक बार देख लेते हैं, ठीक है, ताकि आपके दिमाग में एक जो है पिक्चर क्रिएट हो जाए। तो यहाँ देखिए हमने जो है ROM से यहाँ पे देखना शुरू किया। तो रेम ROM क्या होती है, रीड ओनली मेमोरी। इसके तीन प्रकार देखे, पी ROM, ई पी ROM और डबल ई पी ROM यहाँ पे देखें। फिर उसके बाद तीनों के बारे में हमने Discussion किया यहाँ पे, और उसके बाद Secondary Memory के बारे में देखा, Secondary Memory क्या होती है, इसके प्रकार यहाँ पे देखें, हार्ड डिस्क के बारे में यहाँ पे जाना, हार्ड डिस्क की संरचना, उसके बाद हमने उसकी कार्यविधि देखें, सॉलिड स्टेट ड्राइव के बारे में जाना, उसके बाद उसके टाइप्स देखें, टाइप्स के बाद दोनों में यहाँ पे अंतर देखें, वर्किंग भी देख लिए। तो सारी चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। आप Telegram से जो है यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए चैनल जो है, चैनल और Discussion Group है, उसको आप Join कर सकते हैं। काफ़ी आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिलेगी। Discussion Group में आप जो है आंसर प्राप्त कर सकते हैं, मतलब किसी प्रकार के क्वेश्चन करके। इसके अलावा एंड्रॉयड एप्लीकेशन है sarkar study waves education, इसको प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है आ, सारे कोर्सेज जो कंप्यूटर के हैं और जो जीएस के कंप्लीट रूप से वहाँ देखने को मिलेंगे क्रम से, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं जाकर उसको। चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं फ्लॉपी डिस्क के बारे में। फ्लॉपी डिस्क एक प्रकार की सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है, हालांकि वर्तमान में इसका चलन कम हो चुका है। और इसके पहले हमने हार्ड डिस्क और एसएसडी के बारे में जाना, जो कि सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के अंतर्गत ही आती है, और Primary Memory के अंतर्गत भी हम जो है काफ़ी सारी चीज़ें देख चुके हैं। तो फ्लॉपी डिस्क होती क्या है, फ्लॉपी डिस्क के बारे में हम अभी देखेंगे विस्तार से। उसके बाद अन्य जो मेमोरी है सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस, उनके बारे में भी यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो फ्लॉपी डिस्क एक प्रकार की सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है जो कि पहले इसका चलन हुआ करता था, परंतु इसकी क्षमता काफ़ी कम होने के कारण यहाँ पे इसका चलन काफ़ी जो है अभी वर्तमान में बंद हो गया है, क्योंकि इसके अल्टरनेट में सीडी देखने को मिलती है आपको, डीवीडी देखने को मिलती है। सीडी और डीवीडी के बदले में भी आप देख सकते हैं अभी वर्तमान में ब्लू रे डिस्क देखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ें नए नए वर्जन जो है, नई नई टेक्नोलॉजी यहाँ वर्तमान में आने के कारण फ्लॉपी डिस्क का चलन बंद हो चुका है, क्योंकि इसकी क्षमता जो है काफ़ी कम हुआ करती थी। तो ये प्लास्टिक की बनी होती है, जिसे जिस पर जो है फेराइट की परत चढ़ी होती है।
यह लचीली यानी कि फ्लेक्सिबल प्लास्टिक की बनी होती है, इसलिए इसे जो है फ्लॉपी डिस्क यहाँ पे कहा जाता है। जिस प्ला जिस पर जो है प्लास्टिक का कवर होता है, जिसे हम जैकेट बोलते हैं। और यहाँ देखिए फ्लॉपी के बीचों बीच एक पॉइंट बना होता है, जिससे इस ड्राइव की डिस्क जो है वो काफ़ी घूमती है। तो यहाँ देखिए इसकी संरचना आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो फ्लॉपी डिस्क है इसकी संरचना देखें तो ये कंप्लीट रूप से इस प्रकार दिखती है वर्तमान, मतलब जो बाहर की अपेक्षा अगर देखें तो। और अंदर की संरचना यहाँ देखें तो रीड राइट नोच लगा रहता है, डिस्क की जैकेट होती है जैसे कि मैंने बताया, डिस्क हब सेंटरिंग होल होता है, उसके बाद इंडेक्स होल होता है, यहाँ देखिए एक्सेस स्लॉट होता है, अलाइनमेंट स्लॉट होता है, इसके बाद यहाँ देखिए मैन्युफैक्चर लेवल होता है जिस कंपनी की बनी है, और यूज़र लेवल होता है। तो ये सारी चीज़ यहाँ देखें तो इसकी संरचना है फ्लॉपी डिस्क की, और बाहर की अगर संरचना देखें तो यहाँ आपको इस प्रकार देखने वाली है ये। उसके बाद हम देख सकते हैं यहाँ पे देखिए जो है इस फ्लॉपी डिस्क, मतलब जो फ्लॉपी डिस्क है उसमें 80 डेटा ट्रैक, यहाँ ट्रैक जिसमें डाटा स्टोर होता है, और प्रत्येक ट्रैक में चौंसठ यहाँ पे देखिए क्या होते हैं, चौंसठ शब्द यहाँ पे स्टोर किए जा सकते हैं। यह मैग्नेटिक टेप, मतलब जो हमारी आ, हमने देखे थे मैग्नेटिक टेप, अभी आगे भी देखेंगे, और मैग्नेटिक प्रकार की जो डिस्क है वो भी हम यहाँ देख चुके हैं। इसके समान ही कार्य करती है, जो कि 360 आरपीएम, ठीक है, रेवोल्यूशन पर मिनट प्रति मिनट की दर से यहाँ पर घूमती है, जिससे क्या होता है इसकी रिकॉर्डिंग हेड के ख़राब हो जाने की समस्या उत्पन्न हो जाती है। यहाँ देखिए आकार की दृष्टि से, आकार की दृष्टि से यहाँ देखें फ्लॉपी जो है दो प्रकार की देखने को मिलती है, एक तो साढ़े पाँच जो व्यास वाली देखने को मिलती है और एक साढ़े तीन इंच व्यास वाली देखने को मिलती है। तो साढ़े पाँच इंच वाली की अगर बात करें तो इसका जो आविष्कार है सन उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था तथा यह भी प्लास्टिक की जैकेट से सुरक्षित रहती है। इसकी संग्रह क्षमता तीन सौ साठ के बी से दो दशमलव चार चार एम बी तक होती है। और साढ़े तीन इंच वाली जो व्यास वाली जो फ्लॉपी है उसकी अगर बात करें तो इसका जो प्रयोग है सर्वप्रथम एप्पल कंप्यूटर, जो हमारे एप्पल कंप्यूटर है उसमें किया गया था, जो कि पिछली फ्लॉपी की अपेक्षा छोटी थी। इसकी संग्रहण क्षमता तीन सौ दस के बी से दो दशमलव आठ आठ एम बी तक थी। तो ये दो प्रकार की हमने देखे आकार की दृष्टि से फ्लॉपी। फ्लॉपी क्या होती है उसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें जानें। अब बात करते हैं मैग्नेटिक टेप। तो मैग्नेटिक टेप होता क्या है, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ देखिए रील वाला जो टेप होता है वो हम देख सकते हैं यहाँ पे। तो मैग्नेटिक टेप भी एक प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है जिसमें एक पतला फीता, ये जिसको रील बोलते हैं, जिस पर मैग्नेटिक इंक की कोटिंग होती है, ठीक है, जो घूमता है, दो चक्री लगी रहती है, देखिए कैसेट होता है, टेप आते पहले। इसका प्रयोग जो है एनालॉग तथा डिजिटल डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। यह पुराने समय के ऑडियो कैसेट जो टेप रिकॉर्डर में यूज़ होते थे उसके लिए, उसके जैसा यहाँ देखने को मिलता है। मैग्नेटिक टेप का प्रयोग बड़ी मात्रा में डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। यह सस्ते होते हैं। आज भी जो है इसका प्रयोग डेटा का बैकअप तैयार करने के लिए किया जाता है, ठीक है। बड़े बड़े कैमरा की अगर बात करें तो वहाँ पे इनका प्रयोग देखने को मिलता है, रील वाले जो कैसेट होते हैं उनका, छोटे छोटे कैसेट भी आते हैं और बड़े भी आते हैं।
इसके अलावा एक होती है ऑप्टिकल डिस्क। ऑप्टिकल डिस्क का मतलब होता है जैसे सीडी है, डीवीडी है, इनकी अगर बात करें तो ऑप्टिकल डिस्क एक चपटा वृत्ताकार यानी गोल है, पॉलीकार्बोनेट डिस्क होता है जिस पर डाटा एक फ्लैट सतह के अंदर पिट्स के रूप में जो है स्टोर किया जाता है। इसमें डाटा को ऑप्टिकल के द्वारा स्टोर किया जाता है। ऑप्टिकल डिस्क दो प्रकार की होती है, एक सीडी होती है कॉम्पैक्ट डिस्क और एक डिजिटल डीवीडी होती है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। दो चीज़ें होती है। तो इनकी क्षमता के आधार पर यहाँ पर दोनों को हम देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे कॉम्पैक्ट डिस्क की। कॉम्पैक्ट डिस्क इसको शॉर्ट में क्या बोला जाता है, सीडी बोला जाता है। ये हमने देख लिया सारी चीज़ें, ठीक है। और यहाँ देखिए जेम्स रसेल, इसने जो है सीडी को यहाँ पे इन्वेंट किया था, आविष्कार किया था। सबसे पहला सीडी क्रिएट किया गया फिलिप्स की फैक्ट्री में, जर्मनी में जो है सन अगस्त, मतलब यहाँ देखिए अगस्त मतलब 17 अगस्त उन्नीस सौ बयासी में यहाँ देखने को मिलता है। कॉम्पैक्ट डिस्क की एक तरफ की जो डेटा है राइट किया जाता है, वहीं दूसरी तरफ जो है लेबल होता है, मतलब उसमें कंपनी और जो अन्य चीज़ है वो लिखी जाती है, उसकी क्षमता। जब हम एक राउंड या सीडी मतलब डीवीडी या फिर जो ब्लू रे डिस्क की बात करें तो, तो इसमें डिस्क, इसे जो है डिस्क कहा जाता है, ना कि यहाँ पे डिस्क। ये देखिए ये वाला डिस्क आपको नहीं लिखना है। और मैग्नेटिक मीडिया जैसे कि फ्लॉपी डिस्क या फिर हार्ड डिस्क की अगर बात करें तो यहाँ पे इसको डिस्क कहा जाता है, ठीक है। तो दोनों में यहाँ पर अंतर देखना आपको। और एक स्टैंडर्ड कॉम्पेटेबल जो कॉम्पैक्ट डिस्क है यानी सीडी है, तो ये जो होता है बहत्तर मिनट की म्यूज़िक या फिर छः सौ पचास एम बी की डेटा को होल्ड कर सकती है। होता जो है सात सौ एम बी का, परंतु यहाँ पे इसमें स्टोर करने के लिए इतना होता है क्योंकि चलने फिरने के लिए वहाँ पे जगह भी चाहिए, मतलब एक कमरे की कैपेसिटी आप देख सकते हैं बहुत सारा सामान भरने की, परंतु आप उसको उतना कंप्लीट रूप से भर दें तो आप उसमें मूव नहीं कर पाएंगे इधर उधर, तो इसलिए उसको थोड़ा खाली छोड़ना पड़ता है। वहीं 80 मिनट की सीडी जो है कैपेबल होती है एक मतलब यहाँ पे देखें 700 एम बी की डेटा को होल्ड करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं। और सीडी सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था 1980 में, ठीक है। और उसके पश्चात जो है ये मेथड इस्तेमाल इसका जो है डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाने लगा, डेटा को रिट्राइव करने के लिए किया जाने लगा। कॉमन रिप्लेसमेंट ये मतलब यहाँ पे देखें तो इसका जो है सीडी का कॉमन रिप्लेसमेंट डीवीडी है। फिर उसके बाद ब्लू रे डिस्क देखने को मिलता है। तो ये सभी जो है एडवांस वर्जन यहाँ पे आते रहते हैं। तो डीवीडी की बात करते हैं अब। डीवीडी जो है उन्नीस सौ पंचानवे में फिलिप्स की फैक्ट फिलिप्स में फिलिप्स और सोनी ने एक नए टाइप की डिस्क को इंट्रोड्यूस किया था, जिसे एक डिजिटल वीडियो डिस्क भी कहा जाता है, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी कहा जाता है। और ये करीब जो है चार दशमलव सात जी बी का डाटा यहाँ पे हाई डेफिनेशन डाटा यहाँ पे स्टोर कर सकती है, ठीक है। डीवीडी प्लेयर हो गया, कंप्यूटर हो गया, इन सभी में जो है इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। सीडी और डीवीडी में आप अंतर देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेकर आप इनको पढ़ सकते हैं। नाम है यहाँ देखिए, फुल नेम है, उसके बाद पर्पस क्या होता है इसका, मीडिया का टाइप क्या हो सकता है, इनकोडिंग सिस्टम, कैपेसिटी यहाँ देख सकते हैं दोनों में। उसके बाद आप टाइप्स देख सकते हैं, किसने डेवलप किया ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। फिलिप्स और सोनी ने किया, यहाँ फिलिप्स, सोनी, तोशिबा, पैनासोनिक ने यहाँ देखने को मिलता है डीवीडी।
और दोनों का यहाँ पे आप टाइप भी देख सकते हैं कितने प्रकार की होती है। अब बात करते हैं फ्लैश ड्राइव, जिसे आप वो है थंब ड्राइव या फिर पेन ड्राइव के नाम से भी जानते हैं। तो पेन ड्राइव को ही यहाँ पे फ्लैश ड्राइव के नाम से जाना जाता है और वर्तमान में डेटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। एक प्रकार की एक्सटर्नल या फिर रिमूवेबल डिस्क इसको बोला जाता है, ठीक है। काफ़ी हल्की होती है, थंब ड्राइव के नाम से भी इसको जाना जा सकता है। और ये देखिए पीरियड पीरियड सर्किट बोर्ड यहाँ पे होता है एक छोटा सा, जो कि प्लास्टिक या धातु के कवर से ढका होता है, जैसे कि कंपनी का नाम लिखा है यहाँ पे देख सकते हैं, इसलिए मजबूत होता है। और यह प्लग एंड प्ले होता है, यानी कि लगाए और इसको कोई ड्राइवर की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये हमारे कंप्यूटर में आसानी से दिख जाती है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं हम यहाँ पे, ठीक। और इसके अलावा फ्लैश ड्राइव में एक छोटा जो मतलब यहाँ देखिए छोटे लेवल से लेकर बड़े लेवल तक ये देखने को मिलती है, यानी कि टू जी बी, वर्तमान में टू जी बी चल नहीं रही, चार जी बी भी बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, आठ जी बी वाली दिखती है, सोलह जी बी, बत्तीस जी बी, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस। तो इस क्षमता वाली जो पेन ड्राइव है वर्तमान में अवेलेबल अलग अलग कंपनी की देख सकते हैं। सैनडिस्क है, एच पी है, सोनी है, ये अलग अलग जो कंपनी की फ्लैश ड्राइव आपको वर्तमान में देखने को मिलती है। और सबकी जो आ, मतलब जो रीड राइट की जो कैपेसिटी है वो काफ़ी यहाँ पे अलग अलग देखने को मिलती है। पहला फ्लैश ड्राइव जो है अप्रैल 1999 में एम सिस्टम मतलब अब जो है सैंडिस्क के नाम से इसको जाना जाता है, तो इसने लाया था और एक इजरायली कंपनी इसको बोला जाता है। अमीर बॉन्ड, डोब मोरन और ओरन जो है इनका योगदान यहाँ देखने को मिलता है, ये योगदान आप सही कर लीजिए। एम सिस्टम ने सितंबर 2000 में यूएसबी, यूएसबी मतलब जो यूनिवर्सल जो डिवाइस होती है, ठीक है, यूनिवर्सल सीरियल बस जिसे बोलते हैं, तो यूएसबी फ्लैश ड्राइव की यहाँ घोषणा की और पहली बार दिसंबर 2000 में आईबीएम द्वारा आठ जी आठ एम बी की क्षमता के साथ इसको जो है जनता को प्रस्तुत किया गया। फ्लैश ड्राइव कंप्यूटर के बीच जानकारी को स्टोर करने, ट्रांसफ़र करने के लिए काफ़ी आसान तरीका है और टू जी बी से लेकर वन टी बी तक ये वर्तमान में देखने को मिलती है। अब बात करते हैं डीवीडी जो फ्लैश ड्राइव है, उसके बाद हम देखेंगे ब्लू रे डिस्क और ब्लू रे डिस्क सीडी, देखिए सीडी देख सकते हैं, डीवीडी देख सकते हैं और अगला वर्जन ब्लू रे डिस्क, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ब्लू रे डिस्क की अगर बात करें 2006 में लॉन्च किया गया था जून में। इसमें सबसे पहली मूवी 2003 की जो है चार्ली जंगल जंगल यहाँ लॉन्च की गई थी, जो कि ब्लू रे डिस्क में बनाई गई थी। सबसे पहली जो है दोबारा राइट की जाने वाली, जिसको मतलब यहाँ पे देखें फिर से रीराइटेबल है ये, मतलब एक बार स्टोर करने के बाद दोबारा इसको राइट कर सकते हैं, तो इसको रीराइट बोलते हैं। और इसको जो है सोनी ने 8 जुलाई 2006 को लॉन्च किया गया था। ब्लू रे डिस्क है, इसको देखें ब्लू रे के नाम से भी जाना जाता है और एक ऑप्टिकल डिस्क है जिसका प्रयोग डाटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। यह एक सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस कहलाती है जिसे जो है मानक डीवीडी प्रारूप का स्थान लेने के लिए बनाया गया है। ब्लू रे डिस्क को एचडी यानी कि हाई डेफिनेशन वीडियो अधिक डाटा स्टोर करने के लिए यहाँ डिज़ाइन किया गया है। साधारण लेयर की अगर बात करें तो साधारण लेयर वाली डीवीडी में चार दशमलव सात जी बी तक स्टोर किया जाता है। डबल साइड वाली में आठ दशमलव पाँच या सोलह दशमलव कुछ करके यहाँ पे स्टोर किया जाता है लगभग। जबकि ब्लू रे डिस्क एक लेयर में भी पच्चीस डी जी बी डाटा और डबल लेयर वाली जो ब्लू रे डिस्क है उसमें पचास जी बी तक डाटा यहाँ पे स्टोर कर सकती है, ठीक है।
इसके अलावा हम बात करते हैं मेमोरी कार्ड की। तो मेमोरी कार्ड क्या होता है? मेमोरी कार्ड मतलब यहाँ पे देख सकते हैं ये भी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के अंतर्गत आता है और एसडी मतलब सिक्योर डिजिटल इसको बोला जाता है, ठीक है। आजकल सैंडिस्क है, पैनासोनिक है, सोनी है, सैमसंग है, तोशिबा, इन सभी कंपनियों के मेमोरी कार्ड वर्तमान में अवेलेबल है मार्केट में। एसडी कार्ड यहाँ देखिए जो कई कंपनियाँ मेमोरी कार्ड मेमोरी कार्ड या मेमोरी वाले क्षमता वाले जो एसडी कार्ड है उसका निर्माण करती है। आज मार्केट में S D S S D H D S मतलब जो है C F M M C, H D X C, micro S D, ये सभी प्रकार के यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और जब कार्ड में आप देखेंगे तो कार्ड में आप देखिए ये राइट स्पीड आपको देखने को मिलती है यहाँ पे, ठीक है। कंपनी का नाम देखने को मिलता है, उसके बाद कार्ड का टाइप देखने को मिलता है, एस डी है को, कौन से प्रकार का है, स्पीड दिखती है और क्लास दिखती है। स्पीड यहाँ पे देखें मतलब टेन देखने को मिलती है और यू एस क्लास आपको थ्री देखने को मिलेगी। कितने उसकी क्षमता की है तो आप मेमोरी का साइज़ देख सकते हैं और ये कंपनी का नाम है, ठीक है। ये अलग अलग प्रकार के मेमोरी कार्ड होते हैं। जैसे एसडी कार्ड की अगर बात करें तो हमने देखे तभी यह ऐसे मतलब ऐसे मेमोरी कार्ड तीन आकार प्रकार में मिलते हैं, एसडी, एसडी मिनी मतलब मिनी एसडी और माइक्रो एसडी। यह कार्ड प्राय दो दशमलव एक मिलीमीटर के जो है मोटे होते हैं और अधिकतम दो जी बी का डाटा यहाँ पे स्टोर करते हैं। ऐसे कार्ड पीसी, हैंडीकैम जो कैमरा होते हैं, स्मॉल डिजिटल कैमरा, इन सभी में यहाँ पे उपयोग होते हैं, उनका एक स्लॉट होता है, ठीक है। इसके बाद एच डी एच सी कार्ड जो होते हैं वो डेटा कैपेसिटी बढ़ने के साथ जो कार्ड की क्षमता है वो बढ़ी है और 2006 में जो है ये सिक्योर डिजिटल हाई कैपेसिटी के साथ इनको लॉन्च किया गया था। और यहाँ देखिए एच डी एक्स सी की अगर बात करें तो इस तीसरी पीढ़ी के जो मेमोरी कार्ड है जिसे सिक्योर डिजिटल एक्सटेंडेड कैपेसिटी वाले कहलाते हैं, जो कि चालीस जी बी से टू टी बी तक की क्षमता वाले वर्तमान में देखने को मिलती है। अब यहाँ देखिए इनकी कैपेसिटी आप देख सकते हैं, जी बी जो दिया है जैसे सोलह जी बी, बत्तीस जी बी, चौंसठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी। तो आप देख सकते हैं एम पी थ्री जो है, एम पी थ्री म्यूजिक यहाँ पे सोलह जी बी वाले में दो सौ सत्तर आएंगे, बत्तीस जी बी वाले में पाँच सौ पैंतालीस, उसके बाद आप चौंसठ जी बी वाले में दस सौ नब्बे और एक सौ अट्ठाईस वाले में इक्कीस सौ पैंतालीस। पर वहीं बात करें फ़ोटोज़ की, फ़ोटोज़ जो है बारह मेगापिक्सल वाली, तो आप इनकी कैपेसिटी यहाँ देख सकते हैं सभी में। बीस मेगापिक्सल वाली में यहाँ देख सकते हैं, देखिए कैपेसिटी। इसके अलावा आप देखें बीस मेगापिक्सल रॉ फॉर्मेट की अगर बात करें तो कम हो जाती है। फिर यहाँ देखें वीडियो की अगर बात करें नाइन एम बी पर सेकेंड की, हाँ जो एच डी वीडियो है वो आप इस कैपेसिटी में स्टोर कर सकते हैं। तेरह एम बी पर सेकेंड की अगर बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग जो है फुल एच डी, तो यहाँ पे इतना जो है इसमें स्टोर कर सकते हैं मिनट के हिसाब से। तो ये मेमोरी कार्ड की कैपेसिटी यहाँ देखने को मिलती है आपको। इसके अलावा नेक्स्ट जो हम इनपुट डिवाइस के बारे में देखेंगे तो उसके पहले हम देख लेते हैं हमने क्या क्या चीज़ें यहाँ पे पढ़ चुके हैं। चलिए एक बार चलते हैं हम, हमारी जो है मेमोरी यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। मेमोरी सभी सभी प्रकार से यहाँ मेमोरी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली। तो अभी हमने देखे थे फ्लॉपी डिस्क। फ्लॉपी डिस्क होती क्या है, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस, जिसका काम होता था एक स्थान से दूसरे स्थान पर डाटा को ले जाने और लाने के लिए। क्षमता कम होने के वजह से यहाँ पे इसका चलन काफ़ी कम हो गया और इसके बदले में हम देख सकते हैं मैग्नेटिक मतलब जो ऑप्टिकल डिस्क है जिसे हम सीडी बोलते हैं वो यहाँ पे देखने को मिलती है। तो मैग्नेटिक डिस्क भी हमने देखे यहाँ पे।
जो टेप कैसेट रील होती थी उसके बारे में, ऑप्टिकल डिस्क दो प्रकार के देखे, एक सीडी और एक डीवीडी हमने देखे। उसके बाद हमने जो है फ्लैश ड्राइव के बारे में जाना, फ्लैश ड्राइव, उसके बाद हमने ब्लू रे डिस्क के बारे में जाना, फिर मेमोरी कार्ड क्या होता है, मेमोरी कार्ड के तीन प्रकार हमने देखे, उसके बाद उसकी कैपेसिटी यहाँ कितना स्टोर कर सकता है। आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, ठीक है। इसके बाद का जो टॉपिक है हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ने वाले हैं।
यदि आप MPPSC और vyapam संबंधी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपको लेकर आया बहुत ही आकर्षक Free Plan. Free plan के अंतर्गत आपको मिलती है वीकली पाँच सौ ज़्यादा Free Live classes और डाउट क्लियरिंग सेशन भी यहाँ पे मिलेंगे। और Free Live Quiz यहाँ पे चलेगी, बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे कवर कराए जाएंगे। वीकली मॉक मॉक टेस्ट यहाँ पे चलते हैं वो जो कि फ्री है। और करंट अफेयर्स का डेली अभ्यास कराया जाता है, बीस क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं, बीस मिनट का आपको आंसर देना होता है। रोजाना सात बजे इसका अभ्यास होता है। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और यहाँ पे MPPSC और vyapam संबंधित गोल चूज करके यहाँ पे आपको प्रोमो कोड डालना है SARKAR10। SARKAR10 प्रोमो कोड डालने के बाद ही आप इस प्लान को अनलॉक कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको मिलेगा एक्सक्लूसिव ऑन Unacademy. आप यहाँ पे MP के बेस्ट फैकल्टी से जी के यहाँ पे पढ़ सकते हैं और ये चालू हो चुका है ग्यारह फरवरी से। MPPSC प्रीलिम्स दो हज़ार बीस की चैंपियनशिप यहाँ चल रही है और चैंपियनशिप के अंतर्गत जो स्टूडेंट यहाँ पे टॉप रैंकर रहेंगे, टॉप थ्री रैंकर रहेंगे, उनको वन मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा Unacademy की तरफ से। और अचीवर बैच आप Join कर सकते हैं यदि आपको MPPSC का संपूर्ण मार्गदर्शन चाहिए तो। यहाँ पे ग्यारह फरवरी से ये क्लासेस शुरू हो चुकी है और डेली यहाँ पे अलग अलग समय पर यहाँ पे क्लासेस चल रही है। इसके साथ यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इसका बेनिफिट मैं आपको बता दूँ, साठ दिनों का यहाँ पे लाइव क्लास कोर्स यहाँ पे है और लाइव एमसीक्यू की रिवीजन बैच यहाँ पे चल रहा है, रिकॉर्डेड बैच यहाँ पे, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे चलेंगे, PDF आपको मिलेंगे जो लेक्चर आपको शो किए जाएंगे या आप जो लेक्चर पढ़ेंगे, बेस्ट फैकल्टी के द्वारा यहाँ पे आपको मार्गदर्शन होगा और बीस से ज़्यादा मॉक टेस्ट यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे, बीस हज़ार ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे। प्लस सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको Unacademy के लर्निंग ऐप में जाना होगा और यहाँ पे MPPSC और अपना संबंधित गोल चूज करके प्लस सब्सक्रिप्शन में गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन ऑप्शन में आपको जा करके यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखेगा और अपने प्लान के अनुसार आप अपनी सुविधा के अनुसार इन प्लान को चूज कर सकते हैं। और यहाँ पे SARKAR10, SARKAR10 प्रोमो कोड डालिए, इससे आपको दस परसेंट तक का डिस्काउंट यहाँ पे मिल सकता है। तो देर किस बात की, डाउनलोड कीजिए Unacademy का लर्निंग ऐप और लेट्स क्रैक इट.